हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा सात की worksheet नंबर 11, जो कि 25 अगस्त 2021 की worksheet है और आज का हमारा विषय है Hindi. तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, दादी माँ पाठ के अगले अंश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहले हम पाठ का एक अंश पढ़ लेते हैं। किशन के विवाह के दिनों की बात है। विवाह के चार पांच रोज पहले से ही औरतें रात रात भर गीत गाती हैं। तो गांव में आपने अक्सर देखा होगा कि अगर किसी की शादी होती है तो शादी के पहले कई दिन पहले औरतें गाना गाती हैं, डांस करती हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे भी हो रही थीं। विवाह की रात को अभिनय भी होता है, यानी कि एक्टिंग भी की जाती है अलग-अलग लोगों की। यह प्रायः एक ही कथा का हुआ करता है, उसमें विवाह से लेकर पुत्रोत्पत्ति तक के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं। सभी पाठ औरतें ही करती हैं, यानी इस जो भी सारा प्रोग्राम होता है इसमें सिर्फ और सिर्फ औरतें हिस्सा लेती हैं और वो शादी से लेकर फिर बच्चे होने तक की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो एक दृश्य के माध्यम से लोगों को एक्टिंग करके दिखाती हैं। मैं बीमार होने के कारण बारात में ना जा सका। तो यहाँ पे जो लेखक है वो बीमार था और इसलिए वो बारात में नहीं जा पाया। मेरा ममेरा भाई राघव दालान में सो रहा था, वह भी बारात जाने के बाद पहुँचा था। तो लेखक का भा, एक ममेरा भाई है, यानी माई जो भा, मामा होते हैं उनका बेटा कोई होगा जो कि इस लेखक का भाई है, उसको कहते हैं ममेरा भाई और उसका नाम है राघव दाल राघव। और वो कहाँ सो रहा था? तो वो दालान में। तो घर के सामने एक जगह होती है जिसको कहते हैं दालान, ठीक है। औरतों ने उस पर आपत्ति की, दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्या पर्दा, लड़के और ब्रह्मा का मन एक सा होता है। तो औरतों ने कहा कि यहाँ तो हम गाना बजाना कर रहे हैं, तो यहाँ पे कोई लड़का सो नहीं सो सकता। तो दादी माँ ने कहा कि क्यों, लड़कों से क्या पर्दा करना, कि लड़के और जो ब्रह्मा जी हैं वो एक जैसे ही होते हैं। मतलब ये लड़का यहाँ पे सो रहा है तो इससे आप लोगों को कोई भी परहेज नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इसके आधार पर हमें कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जैसे पहला प्रश्न है कि विवाह से पहले औरतें क्या करती हैं। तो विवाह से पहले औरतें क्या-क्या करती हैं, हमने ऊपर पढ़ा था कि औरतें रात भर, औरतें रात भर गीत गाती हैं और विवाह की रात को अभिनय भी होता है। तो ये दो चीज़ें हम कहेंगे, गीत गाना और अभिनय करना, ये दो चीज़ें होती हैं विवाह की रात से पहले।
ठीक है, उसके बाद है दूसरा प्रश्न कि अभिनय में कौन से दृश्य दिखाए जाते हैं। तो आप इसका आंसर लिखेंगे कि अभिनय में विवाह से लेकर पुत्रोत्पत्ति के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं। तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आंसर लिख देंगे दूसरे प्रश्न का। उसके बाद तीसरा प्रश्न है कि अभिनय के सभी पार्ट कौन निभाता है। तो हमने ऊपर पढ़ा था कि सभी पार्ट कौन निभाता है, तो औरतें, औरतें ही सारा अभिनय करती हैं। चौथा प्रश्न है कि लेखक के ममेरे भाई का क्या नाम है। तो अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि लेखक के ममेरे भाई का नाम है राघव। ठीक है, और अगला प्रश्न है कि घर पर होने वाले उत्सवों या समारोहों में बच्चे क्या-क्या करते हैं, अपने अनुभवों के आधार पर लिखिए। तो इस प्रश्न का उत्तर के लिए आप क्या करेंगे कि अपने मम्मी पापा या बड़ों से बातचीत करिए कि जब आपके घर में शादी या ऐसा कोई फंक्शन होता है तो उसमें छोटे-छोटे बच्चे क्या काम करते हैं, तो वो जो काम करते हैं आप वो सारे काम इस प्रश्न के उत्तर में लिख देंगे। I hope ये worksheet आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.